हेई एवरिवान वेल्कम बैक तो माई चानल आज मैं आपके साथ आगरा व्लॉब की वीडियो शेयर कर रही हूँ हम आगरा दो दिन के प्लाइन के साथ आए थे अगर आपके भी पास आगरा भूपने के लिए लिमिटेड डेस हैं तो आप इस वीडियो को लास तक जरूर द आप आपका बैगेज सेफली रख सकते हैं अगर हम टिकेट की बात करें तो यहां रूपीज 50 पर परसन टिकेट है और इसका टाइमिंग मॉर्निंग 6 एम से इविनिंग 6 पी एम तक है इसका डिस्टेंस आपको ताज महल से 5.5 किलोमेटर का पड़ेगा तो चलिए आपको ले चलते हैं अंदर और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाए ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम मिलती रहे और अगर अपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर करें तो चली शुरू करते हैं आज की वीडियो और अगर आपको इस पूरी प्लेस की जानकारी लेनी हो तो आप यहां पर गाइड भी कर सकते हैं हमने यहां गाइड किया था जिन्होंने हमसे थ्रियंड़ उपीस चार्ज किये थे यह जो आप देख रहे हैं यह जह देगी मीना मस्जद जो की क्लोज है हमें आगरा फॉर्ट अच्छे से घूम लें करीब दो-तिन गहंटे लग गए आप आपके टाइमिंग के हिसाफ से हमारा राम से घूम सकते हैं यह जो आपको नज़र आ रही है यह है मौती मस्जद इसमें अंदर जाना अलाउट नहीं है तो हमने इसे बाहर से ही अच्छे से देख लिया हमारी नेक्स देस्टिनेशन है इतमादो दोला जिसे बेबी ताज भी कहा जाता है अगर बात करें हम यहां की टाइमिंग तो यहां का जो टिकेट है वो पर परसन रुपीज 30 है और यहां का ओपनिंग और प्लोसिंग टाइम मौनिंग 6 एम से इवनिंग 6 पी एम तक है अगर बात करें इसके डिस्टेंस की तो यह आगरा फॉर्ट से लगबग 4.4 किलोमेटर्स की है आप इस बेबी ताज के चारो तरफ चार बाग स्टाइल गार्डन भी एंजॉय कर सकते हैं हमारा नेक्स सेस्टिनेशन है महताब बाग महताब बाग से आप ताज महल का व्यूपॉइट बहुत ही अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं यहाँ पर आप कैमल राइड भी एंजॉय कर सकते हैं तो चलिए अंदर चलते हैं अगर बात करें यहाँ के टिकेट्स की तो यहाँ पर टिकेट 15-25 रूपीज पर बरसन है और यहाँ का उपनिंग और क्लोजिंग टाइम 6 एम से 6 पी एम तक है और इसका डिस्टेंस बेबी ताज से 2.5 किलोमेटर का है आप देख सकते हैं यहाँ से कितना ब्यूटिफुल वीव आ रहा है ताजमेल का यह महताब बाग क्योंकि ताजमेल के ज़स्ट पैक साइड है तो यहाँ शाह जहाँ बलेक ताजमेल भी बनवाना चाहते थे हमारा नेक्स डेस्टिनेशन है सदर बजार अगर आप फुट और शॉपिंग दोनों के शौकीन है तो यहाँ उपर जरूर जाए यह है फुटवेर्स का मार्केट यहाँ आपको हर टाइप की फुटवेर्स मिल जाएगी यहाँ पर बाहर बहुत सारे महंदी आर्टिस्ट भी बढ़ता है तो आप यहाँ महंदी भी लगवा सकते हैं तो चली अब चलते हैं फुट वाली गली में आपको यहाँ अलग लग तरह की बहुत सारी चीज़े ट्राइ करने को मिल सकते हैं आपकी जो भी फेवरिट चीज़े आप यहाँ पर ट्राइ कर सकते हैं हमने भी यहाँ बहुत सारी चीज़े ट्राइ करी आगे मैं आपको बदाऊंगी कि हमने यहाँ क्या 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 हमने यहाँ फर्स ट्राइ किया वेच मॉमुस आप देख सकते हैं कितने था फिर हमने ट्राइ किया आइस्क्रीम फालूदा यहां पर हमने और भी चीज़ी ट्राइ की थी हमने यहां कॉन चार्ट और पानिय पूरी भी ट्राइ की थी यह देखे हमारे यमी आइस क्रीम फालूदा रेडी हो गया है फिर हम गए थे चार्ट कॉर्णर पर जो सबका फेवरेट होता है क्या आपका भी फेवरेट है कमेंड करके जरूर बताएं नेक्स्ट हमने ट्राइक की दहीं पूरी जिसका टेस्ट लाजवाब था फिर हम आ गय रहे हैं आगरा का फेमेस पेठा लेने यहां हमें बहुत सारी वेराइटी में पेठा देखने को मिले हमने यहां से 5 फ्लीवर्स ऑफ पेठे लिए थे हमने सबसे पहले ट्राई किया ड्राई पेठा फिर हमने ट्राई किया चॉकलेट पेठा जो बहुत टेस्टी था यह पेठा यह वाला है रोज पेठा जिसके ओपर कोकोनट का बूरा लगा हुआ है लास्ट हमारा जो पेठा है वो है पान फ्लेवर पेठा इसके अंदर की फीलिंग बहुत यम्मी थी यह था हमारा डे वन जिसमें हमने बहुत जादा एंजॉय किया डे टू की वीडियो भी जल्दी अप्लोड की जाएगी जब तक के लिए स्टे टिन थैंक यू बाबाई